दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर, जहां हम आपके लिए लाते हैं राजनीति, शिक्षा और समाज से जुड़ी अहम खबरों को सरल और रोचक तरीके से। आज की चर्चा है वो उस protest की जिसमें हाल ही में यूपी पीसीएस के जो है पीएससी यानी प्री एग्जाम को लेकर पूरी यूपी को हिला दिया है। साथ ही protest में Drishti IAS का क्या रुख रहा है और छात्रों पर FIR क्यों हुई, आइए आसान शब्दों में समझते हैं कि क्या है पूरा मामला। तो दोस्तों, बात शुरू होती है यूपी पीएससी के उस नए नियम से जिसके तहत पीएससी प्री और आरओ आरओ परीक्षा दोनों पाल, जो है पालियों में कराई जाने वाली थी। छात्रों का मानना है कि इस प्रक्रिया में नॉर्मलाइजेशन से उन्हें नुकसान हो सकता है। इसी वजह से छात्रों ने विरोध प्रदर्शन शुरू किया, जो अब कई दिनों से लगातार जारी है। इस पर कई लोगों की प्रतिक्रिया भी आई है। प्रयागराज में यह protest जोर पकड़ रहा है। छात्रों की मांग है कि परीक्षा को सिर्फ एक पाली में कराया जाए ताकि नॉर्मलाइजेशन बना रहे। अब ये नॉर्मलाइजेशन का भय जो है उनसे छात्रों को मुक्ति मिल सके, इसलिए protest हो रहा है। एक स्टूडेंट ने यहाँ कहा कि हम प्रशासन की इस नीति का से असहमति रखते हैं और इसका सीधा प्रभाव हमारी मेहनत और भविष्य पर पड़ेगा, जिसकी वजह से आज हम यहाँ धरना दे रहे हैं, ऐसा छात्रों का कहना है। अब मुद्दा यह उठता है कि Drishti IAS जैसे बड़े कोचिंग संस्थान इस protest के समर्थन में क्यों नहीं दिखे। इस दौरान खबर आई कि कुछ छात्रों ने Drishti IAS के पोस्टर को फाड़ा और इसके बाद पुलिस ने 11 छात्रों को गिरफ्तार कर लिया। FIR की शिकायत दृष्टि द्वारा कराई गई, ऐसा कहा गया है, लेकिन Drishti IAS की ओर से एक ट्वीट में साफ कर दिया गया कि FIR उनके द्वारा नहीं की गई, बल्कि पुलिस ने स्वतः ही संज्ञान से इस पर कार्रवाई की थी। खैर, Drishti IAS ने अपने दृष्टि ट्वीट में लिखा कि हम विद्यार्थियों की उचित मांगों के समर्थन में हैं और किसी भी तरह की हिंसात्मक कार्रवाई या FIR की पहल हमारी ओर से नहीं हुई है। पुलिस ने स्वतः ही संज्ञान लेकर कार्रवाई की है। इससे स्पष्ट होता है कि Drishti IAS जो है छात्रों की मांगों का सम्मान करती है, लेकिन FIR का आरोप उन पर नहीं था। खैर दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि इस पूरे घटनाक्रम में बड़े कोचिंग संस्थान क्यों पीछे हटते दिख रहे हैं। छात्रों का सवाल था कि क्यों ये नाम हमारे साथ खड़े नहीं हुए। Drishti IAS का यह कहना है कि वे प्रशासनिक प्रक्रियाओं में छात्रों की भागीदारी के पक्षधर हैं, परंतु FIR वाली बात पर उनका ये स्पष्टीकरण भी सामने आया है। उन्होंने अपना स्पष्टीकरण दिया है। इस बीच छात्रों ने समर, छात्रों के समर्थन में कई राजनीतिक दल जैसे कांग्रेस, समाजवादी पार्टी और बसपा भी आगे आए। यहां तक कि यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने भी उनकी मांगों पर विचार करने की बात कही है। पर अब देखने वाली बात है कि जो है सरकार इस पर कोई विचार करती है या नहीं। तो दोस्तों, इस पूरी स्थिति से साफ है कि छात्रों की मांग जायज है और इस मामले में स्पष्टता है की कमी की वजह से कंफ्यूजन हो गई है। Drishti IAS का बयान भी इसे और भी दिलचस्प बनाता है। उम्मीद है कि इस वीडियो में आपको पूरी स्थिति समझ आई होगी। अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आई हो, हमारी वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।
बोरिंग वीडियोस को नेक्स्ट लेवल पे ले जाना चाहते हो, लेकिन कैसे? कंफ्यूज मत हो। MIMS presenting certificate course in video editing. यहाँ सीखो प्रो एडिटिंग के सब सीक्रेट्स, ट्रांजैक्शन से लेकर इफेक्ट्स तक। चाहे YouTube वीडियोस हो या इंस्टाग्राम रील्स, इस कोर्स के बाद तुम्हारे वीडियोस बनेंगे टोटल शो स्टॉपर। इंडस्ट्री के एक्सपर्ट से ट्रेनिंग लो, अपने एडिटिंग स्किल्स को सुपरचार्ज करो और अपना कंटेंट गेम बढ़ाओ। तो अभी एनरोल करो certificate course in video editing में और बनो वीडियो के एडिटिंग मास्टर।